अब हम स्टार्ट करते हैं ट्वेल्थ क्लास का बड़ा इंटरेस्टिंग मजेदार चैप्टर, जिसका फिजिक्स में भी बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है, बल्कि हमने इलेवेंथ क्लास में उसका यूज़ किया है। और ऐसा कौन सा चैप्टर है आप समझ गए होंगे, और वो चैप्टर है sadish bijganit. याद आ गया होगा कि सदिश की बात हमने फिजिक्स में इलेवेंथ क्लास में की थी और ट्वेल्थ क्लास में भी काफ़ी चैप्टरों में इसमें सदिश की बात की जाती है। तो sadish bijganit, बीजगणित, बल्कि फिजिक्स में तो नाइन्थ क्लास से ही इसका आ, इसका जिक्र किया जाता है ना फिजिक्स में। तो sadish bijganit जिसको बोला जाता है vector algebra, vector algebra. देखिए मैथ्स से पहले फिजिक्स में आ गया, इसका मतलब ये तो ये बात क्लियर है कि फिजिक्स में इसका बड़ा महत्व है, है ना। और कहाँ महत्व है उस पर हम अभी डिस्कशन भी करेंगे। आ, लेकिन मैथ्स का ये पहला चैप्टर है, ठीक है ना। मैथ्स में इससे पहले हमने sadish bijganit के बारे में नहीं पढ़ा है, तो पूरा शुरू से हम बेसिक इलेवेंथ क्लास का में पढ़ा है, फिर भी हम आ, पूरा शुरू से लेके स्टार्ट करेंगे हम इसका बेसिक लेवल से, और पूरा कंप्लीट बेसिक लेवल से पढ़ते हुए आगे की ओर बढ़ेंगे। तो हमें ओवरऑल इस चैप्टर में पढ़ना क्या है ये हम यहाँ पर समझ लें। इस चैप्टर में चार एक्सरसाइज मिलेगी, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, और फिर इसके बाद में रहेगी विविध प्रश्नावली। विविध प्रश्नावली। चैप्टर को शुरू करने से पहले हम ये समझ लें कि हमें ओवरऑल इस चैप्टर में पढ़ना कितना है, कहाँ तक पढ़ना है, किस लेवल तक पढ़ना है, कितनी एक्सरसाइज को सॉल्व करना है। तो एनसीईआरटी की फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ और फिर उसके बाद में विविध प्रश्नावली है। हम सारी एक्सरसाइज के सारे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो आपको प्रॉपर तरीके से पहले बेसिक पढ़ना है, जो हम बेसिक हर एक्सरसाइज का बेसिक पहले क्लियर करेंगे, फिर उसके बाद में एक्सरसाइज को सॉल्व करेंगे। सारे क्वेश्चन को आपको देखना है प्रॉपर तरीके से। पहली एक्सरसाइज जब कंप्लीट हो जाएगी, हमने पूरे क्वेश्चन को समझ लिया, उसके बाद उसकी प्रैक्टिस करना है। प्रैक्टिस करने के बाद में फिर सेकेंड एक्सरसाइज पर जाना है, फिर उसकी प्रैक्टिस करना है, फिर इसका बेसिक और फिर एक्सरसाइज देखना है, और फिर इस प्रकार से आगे की ओर बढ़ना है। हम यहाँ पर देखेंगे कि पहली जो एक्सरसाइज है उसमें पढ़ेंगे हम स्थिति सदिश क्या होता है, उससे रिलेटेड क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। इसके अलावा पहली एक्सरसाइज में दिक कोसाइन भी ज्ञात करेंगे, जिसको दिक कोज्याय कहा जाता है, ठीक। अच्छा, अब सेकेंड एक्सरसाइज में हम पढ़ेंगे सदिशों का योगफल क्या होता है और सदिशों के योगफल के गुणधर्म क्या होते हैं, तो ये पढ़ेंगे हम सेकेंड एक्सरसाइज में। इसके साथ साथ में अदिश से अदिश से सदिश का गुणनफल किस प्रकार से किया जाता है, सदिश के घटक क्या होते हैं और अंतः सूत्र क्या होता है, इतनी बातें हम सेकेंड एक्सरसाइज में पढ़ने वाले हैं।
थर्ड एक्सरसाइज में पढ़ेंगे दो सदिशों का अदिश गुणनफल किस प्रकार से किया जाता है और अदिश गुणनफल की क्या गुणधर्म होते हैं और किसी सदिश का किसी रेखा पर प्रक्षेप किस प्रकार से होता है, ये सारी बातें हम थर्ड एक्सरसाइज में पढ़ेंगे। और फोर्थ एक्सरसाइज में पढ़ेंगे दो सदिशों का सदिश गुणनफल। थर्ड में क्या पढ़ा था, दो सदिशों का अदिश गुणनफल, इसमें पढ़ेंगे दो सदिशों का सदिश गुणनफल। और फिर उसके बाद में विविध प्रश्नावली, और इसके बाद लास्ट में पढ़ेंगे हम अतिरिक्त प्रश्नावली, अतिरिक्त रिक्त प्रश्नावली। अतिरिक्त प्रश्नावली में मतलब हम कुछ एडवांस टाइप के क्वेश्चन इस एक्सरसाइज में करेंगे जो कि एनसीईआरटी के बाहर के क्वेश्चन रहेंगे। ठीक, तो आप प्रॉपर एक तरफ से अगर देखते हैं तो कहीं पर भी इस चैप्टर में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि हम जो शुरुआत करेंगे सबसे पहले हम भूमिका की बात करेंगे, उसके बाद में इसकी शुरुआत कहाँ से हुई, किस गणितज्ञ ने इसकी शुरुआत की और ये कॉन्सेप्ट कहाँ से आया। उसके बाद हम बात करेंगे कि सदिश क्या होता है, अदिश क्या होता है, और सदिशों के प्रकार की बात करेंगे कि सदिशों के प्रकार क्या होते हैं, कि जो कि इस एक्सरसाइज में भी जरूरत पड़ेगी और आपको फिजिक्स में भी जरूरत पड़ने वाली है। थोड़ा सा टाइम जरूर लगेगा, मैं फिर आपको बता दूं जो बेसिक है, बेसिक मैं थोड़ा सा स्लो लूंगा और स्लो के बाद में पूरी चीज़ें कवर करते हुए चलेंगे। आपको थोड़ा सा टाइम जरूर लग सकता है, लेकिन आपको पूरा वीडियो देखना है, प्रॉपर तरीके से समझना है। एक बार समझ में नहीं आया तो इस वीडियो को आप फिर से देख सकते हैं और प्रॉपर तरीके से समझेंगे तो सारे क्वेश्चन बनेंगे। सबसे इजी चैप्टर लगेगा सदिश का। ठीक है, तो हम शुरुआत करते हैं सदिश की। अगर Vector के इतिहास की बात करें तो इसका इतिहास बहुत पुराना है, समय समय पर इसमें काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट हुआ। इसकी जो शुरुआत हुई, इसका जो नाम है वो लेटिन शब्द से नाम पड़ा इसका, और लेटिन शब्द था वेक्टस, वेक्टस, और वेक्टस से इसका नाम पड़ा जिसका नाम होता है हस्तगत, हस्तगत। और हस्तगत की अगर मीनिंग समझे तो हस्तगत का मतलब होता है एक निश्चित मात्रा वाली राशि। एक निश्चित मात्रा वाली राशि मतलब इसमें मात्रा तो निश्चित है, इसके साथ साथ में इस मात्रा की क्या है, एक डायरेक्शन भी डिसाइड की गई है। वेक्टर्स मीन्स ये होता है। अगर यहाँ पर देखेंगे कि इसकी जो शुरुआत हुई थी तो सबसे पहले तो जो सम्मिश्र संख्या है ए प्लस आयोटा बी, हमने इलेवेंथ क्लास में सम्मिश्र संख्या पढ़ी है और सम्मिश्र संख्या को ग्राफिकली रिप्रेजेंट भी किया था हमने, है ना। ये ग्राफ पर किस प्रकार से इसको रिप्रेजेंट किया था, तो सबसे पहले Caspar Wessel, Caspar, Caspar Wessel, Wessel और एक थे गणितज्ञ जीन रॉबर्ट, रॉबर्ट। तो इन्होंने सबसे पहले ए प्लस आयोटा बी को ग्राफिकली रिप्रेजेंट किया था और वहां पर Vector की बात इनने की थी। इसके बाद में एक महान गणितज्ञ थे, आयरिश गणितज्ञ थे विलियम, विलियम रोवेल, रोवेल हैमिल्टन, हैमिल्टन। और इन्होंने आ, कई सारी इसमें बीजगणित संक्रिया लगाई थी, सम्मिश्र संख्याओं में बीजगणित संक्रिया लगाकर इसको ग्राफिकली रिप्रेजेंट किया था। तो हम देखते हैं सदिश क्या होता है और अदिश क्या होता है और सदिश के प्रकार क्या होते हैं, उसके बारे में हम समझते हैं, क्योंकि जो एक्सरसाइज आने वाली है उसमें इनकी आवश्यकता होगी। अगर ये प्रॉपर तरीके से समझेंगे तो एक्सरसाइज बड़ी स्मूथ तरीके से बनने वाली है। तो देखते हैं हम सदिश के प्रकार। हम जानते हैं कि किसी भी प्रकार की भौतिक राशियों को मापने के लिए दो प्रकार की राशियों की आवश्यकता होती है। तो वो राशि भौतिक राशि अगर मान लिया जाए कि भौतिक राशि, भौतिक राशियां जो होगी वो दो प्रकार की होगी। एक तो आ, उसको अदिश बोला जा सकता, अदिश राशियां, अदिश राशियां, या बोला जा सकता सदिश राशियां। वो राशि या तो अदिश राशि होगी या तो फिर सदिश राशि होगी। अब नाम से क्लियर है, भौतिक राशि हम बोल सकते हैं कि भौतिक शास्त्र में हमें प्रारंभिक तौर पर जो राशियों की जरूरत होती है, जिसे मापने के लिए आवश्यकता होती है, उसको क्या बोला जाएगा, भौतिक राशियां बोला जाएगा। ये दो प्रकार की होती है, या तो वो अदिश भौतिक राशियां होगी या तो फिर सदिश भौतिक राशियां होगी। नाम से क्लियर है, अदिश, अदिश मतलब जिसमें दिशा की जरूरत नहीं है, और दूसरी क्या है, सदिश, जिसको मापने के लिए दिशा की, सदिश मतलब दिशा की आवश्यकता होती है। सदिश मतलब दिशा की आवश्यकता है और अदिश मतलब यहाँ पर दिशा की आवश्यकता नहीं होती। जैसे उदाहरण के लिए अगर मान लिया जाए अदिश राशियां लंबाई, मैंने एक लकड़ी का टुकड़ा लिया और लकड़ी के टुकड़े को बोला कि ये जो लकड़ी का टुकड़ा दिखाई दे रहा ये एक मीटर लंबा है, तो इसमें दिशा की आवश्यकता है क्या? इसमें दिशा की आवश्यकता नहीं है। द्रव्यमान, द्रव्यमान में दिशा की आवश्यकता नहीं है। द्रव्यमान, दूरी को मापने के लिए दिशा की आवश्यकता नहीं है। एक बिंदु से दूसरे बिंदु के बीच की दूरी केवल दूरी होगी, हम बोल सकते हैं कि ये एक किलोमीटर है या पाँच मीटर है या एक मीटर है, इस प्रकार से वो दूरी होगी, इसमें दिशा की आवश्यकता नहीं होगी। इसके अलावा समय बोल सकते हैं हम, जो समय है वो उसमें दिशा की आवश्यकता नहीं होती है। क्षेत्रफल, क्षेत्रफल में दिशा की आवश्यकता नहीं होती है। इसके बाद तापमान बोल सकते हैं हम, ऐसी बहुत सारी राशि है, तापमान और कार्य बोल सकते हैं हम, जो कार्य किया वो किस दिशा में कार्य किया नहीं मालूम, मतलब कार्य तो हो गया लेकिन इसमें डायरेक्शन की जरूरत नहीं होती है। इसके अलावा घनत्व और आदि, इस प्रकार की कई सारी राशियां हैं जिसमें दिशा की आवश्यकता नहीं होती। इसमें परिमाण की आवश्यकता होती है, किसकी? दिशा की आवश्यकता नहीं होती है, दिशा की आवश्यकता आवश्यकता नहीं होती है, नहीं होती है, लेकिन परिमाण की आवश्यकता होती है, परिमाण की आवश्यकता होती है, होती है, की आवश्यकता होती है। ये बात तो क्लियर हो गई कि ऐसी भौतिक राशियां जिसमें, जिसको मापने के लिए केवल परिमाप की आवश्यकता होती है, दिशा की आवश्यकता नहीं होती है। अच्छा, सदिश राशियां, जैसे मान लिया जाए कि वेग, अगर किसी का वेग 50 किलोमीटर प्रति घंटा है, इसका मतलब क्या है, 50 किलोमीटर प्रति घंटा उसका परिमाप हो गया और इसके साथ साथ में उसकी डायरेक्शन क्या है, किस दिशा में वो दौड़ रहा है, तो क्या हो जाएगा, इसका वेग हो जाएगा। बल हमने फिजिक्स में पढ़ा है नाइन्थ क्लास में, वेग बल ये सब क्या है, सदिश राशि है। त्वरण सदिश राशि है, संवेग, संवेग सदिश राशि है, विस्थापन, विस्थापन दूरी क्या है, अदिश राशि है। और विस्थापन क्या हो गया, क्योंकि विस्थापन में क्या होता है कि दूरी के साथ साथ में क्या होता है कि एक दिशा भी इसमें का भी डिस्क्रिप्शन किया जाता है। क्षेत्र, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी है और किस दिशा में इसकी तीव्रता है, तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, तीव्रता और इस प्रकार से आदि हम बोल सकते हैं इसमें अदिश राशि, सदिश राशियां हो सकती है। तो भौतिक राशियों को दो कैटेगरी में डिवाइड किया, एक अदिश राशियां, एक सदिश राशियां। अदिश राशियां वो होगी जिसमें परिमाप के परिमाप की आवश्यकता होती है लेकिन दिशा की आवश्यकता नहीं होती है, और सदिश राशि वो होगी जिसमें दिशा के साथ साथ में, सॉरी, परिमाप के साथ साथ में दिशा की भी आवश्यकता होती है। अब राशियों को जो सदिश राशि है, हमें तो इस चैप्टर में क्या पढ़ना है, ओवरऑल सदिश पढ़ना है। तो सदिश राशियों का निरूपण कैसे किया जाता है इसके बारे में हम यहाँ पर समझते हैं। तो सदिश राशियों का निरूपण करने के लिए हम एक दिष्ट रेखा का यूज करते हैं। दिष्ट रेखा क्या होती है यहाँ पर देखेंगे। सपोज करें कि अंतरिक्ष में हमारे पास में कोई बिंदु वो है और दूसरा बिंदु क्या है, पी है। यहाँ पर क्या है, दो बिंदु है और दोनों बिंदुओं को हमने मिला दिया तो इस प्रकार से ओपी एक रेखाखंड प्राप्त हो गया। अब ओपी रेखाखंड में अगर दिशा है, कैसे दिशा है, यहाँ पर इस रेखाखंड में हमें यह समझ में आ रहा कि ये रेखाखंड ओ से लेके पी की ओर जा रहा। अगर हम दूसरे तरीके से बोले कि एक कण ओ पर था और यहां से गति करते हुए वो कहां तक गया, पी तक गया, तो कितने दूर तक गया, कितने दूर तक गया, सपोज करें कि ये पांच मीटर तक गया। एक कण ओ से लेके पी तक पांच मीटर दूरी तक गया, तो किस दिशा में गया, ओ से लेके पी की दिशा में ये गया, तो इसको क्या बोलेंगे हम, सदिश बोलेंगे। और इस ओपी रेखा को दिष्ट रेखा बोलेंगे। दिष्ट रेखा नाम से क्लियर है, दिष्ट मतलब एक रेखा है जिसका परिमाप भी है और उसके साथ साथ में इसमें दिशा भी है। तो इसको निरूपित कैसे किया जाता है देखना, इसको निरूपित करने के लिए वेक्टर ए सपोज करें कि यहाँ पर आ, इसका मान कितना है, वेक्टर ए है, तो इसको अंग्रेजी वर्णमाला के छोटे अक्षर द्वारा बोल्ड अक्षरों द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। देखना, इसको मैं बोल्ड बना देता हूँ, ए द्वारा प्रदर्शित किया जा सकता, बोल्ड बी द्वारा प्रदर्शित किया जा सकता, बोल्ड सी द्वारा प्रदर्शित किया जा सकता, बोल्ड डी द्वारा, मतलब डार्क करना है हमें इसको। अब डार्क करना तो हमेशा पॉसिबल नहीं है, दो दो तीन तीन बार हमें पेन घुमा के उसको डार्क करना पड़ेगा। इससे अच्छा तरीका है इसको हम ऐसे भी प्रदर्शित करते हैं, वेक्टर ए वेक्टर बी, तो आप नॉर्मल लिखेंगे और उसके ऊपर तीर का चिन्ह लगा देंगे। वेक्टर सी वेक्टर डी, इस प्रकार से भी हम इसको प्रदर्शित कर सकते हैं। हम इसको इस प्रकार से एक लाइन खींच के भी प्रदर्शित कर सकते हैं, vector A vector B vector C, एक ऊपर लाइन बना देंगे और वेक्टर डी। या तो फिर ओ पी, दिशा क्या है इसकी, ओ से लेके पी तक की ओर, तो हम इसको ओ पी से भी प्रदर्शित करते हैं, ओ पी और इसके ऊपर एरो लगा देंगे। तो इसको प्रदर्शित करने के यही भी तरीका है, ऐसा एरो लगा के और स्मॉल लेटर द्वारा भी प्रदर्शित किया जा सकता है, ऐसा भी प्रदर्शित किया जा सकता है, और हम इसको प्रारंभिक बिंदु और अंतिम बिंदु लिख के भी और उसके ऊपर एरो लगा के भी इसको प्रदर्शित कर सकते हैं। तो O P vector O P is equal to vector A, इस प्रकार से हम यहाँ पर बता सकते हैं। ठीक है, अब सदिश राशियों का संकेतन हम समझ चुके हैं कि इस प्रकार से इसका संकेतन होता है, और लेकिन हम जब इस चैप्टर की बात कर रहे हैं तो इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे कैसा, ये वाला ज़्यादा कंफर्टेबल है, वेक्टर ए और इस प्रकार से एरो लगाना, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है, बार बार पेन घुमाने की जरूरत नहीं है, और ऊपर हमें क्या करना है, एक एरो लगाना है। अब देखते हैं हम सदिशों का मापांक क्या होता है और उसको समझते हैं। अब देखते हैं हम सदिश का मापांक, सदिश का मापांक, मापांक देखना, अगर सपोज करें कि हमारे पास में एक कोई सदिश है, आ, ये है ए और यहाँ तक है बी, क्या है यहाँ तक बी है, और इसको हम वेक्टर ए से प्रदर्शित कर रहे हैं। ठीक है, ये इसका प्रारंभिक बिंदु है और बी जो है इसका अंतिम बिंदु है, वेक्टर ए इसका, इसकी माप है। यहाँ पर ये प्रदर्शित कर रहा है कि यहाँ पर क्या परिमाण भी है और इसके साथ साथ में क्या है, इसकी दिशा भी यहाँ पर दी है, इसलिए इसको क्या बोलेंगे, सदिश बोलेंगे या दिष्ट रेखाखंड बोला जाएगा। क्लियर, क्योंकि ए से लेके बी तक है, फिक्स है, इसलिए इसको दिष्ट रेखा भी बोला जा सकता है। सदिश का मापांक मतलब वह धनात्मक राशि जो सदिश के मापांक को प्रदर्शित करता है या परिमाण को प्रदर्शित करता है। इसको जनरली इस प्रकार से तिरछे अक्षर द्वारा भी प्रदर्शित किया जा सकता है, या तो फिर मापांक ऑफ Vector ए से भी प्रदर्शित किया जा सकता है, या तो फिर मापांक ऑफ ए से भी प्रदर्शित किया जा सकता है। और इसको प्रदर्शित करने का अगर ए बी हमारे पास में कोई सदिश है तो इस प्रकार से भी इसको परिभाषित किया जा सकता है, या तो फिर हम मॉड भी लिखा जा सकता है, मॉड और Vector ए इस प्रकार से भी इसको लिखा जा सकता है। तो मापांक का मतलब ये है कि इसके परिमाण कितना है, तो परिमाण को प्रदर्शित करने के लिए ये तिरछा अक्षर है, है ना, इटैलिक जिसको बोला जाता है, ये इसका मॉड लगा दिया और स्मॉल ये लगा दिया, इसके ऊपर लाइन बना दी, या इस प्रकार से भी किया जा सकता है, या इस प्रकार से भी इसको प्रदर्शित किया जा सकता है। इसका मान सदैव क्या रहेगा, धनात्मक मान ही होगा। धनात्मक मान कैसे होगा भाई, सपोज करें कि ए बी की कुछ ना कुछ तो लंबाई होगी ना, और लंबाई होगी मतलब मान लिया जाए कि पाँच मीटर इसकी लंबाई है, तो इससे पहले तो हम केवल ऐसा बताते थे कि अगर ए बी कोई रेखाखंड है जिसकी लंबाई पाँच मीटर है तो इस प्रकार से बताते थे। तो अब इसकी जरूरत क्यों पड़ी भाई, क्या है यहाँ पर ये सदिश राशि है, और जब सदिश राशि की लंबाई कितनी है इसका माप करना है तो हम क्या बोलेंगे, इसकी जो लंबाई है वो पाँच मीटर है, लेकिन इसके ऊपर जो एरो का इंडिकेटर दिखाई दे रहा, इससे ये पता चल रहा है कि वो राशि क्या है, सदिश राशि है जिसकी लंबाई पाँच मीटर है। और A B is equal to पाँच मीटर लिखा है, इसका मतलब क्या हुआ कि ए बी एक अदिश राशि है जिसकी लंबाई कितनी है, पाँच मीटर है। तो मापांक को इस प्रकार से, अच्छा ये इसका मान हमेशा धनात्मक होगा। धनात्मक क्यों होगा भाई, ये बी एक रेखाखंड है, इसकी लंबाई धनात्मक में तो होगी, ऋणात्मक में तो होगी नहीं। अगर हम यहाँ पर बोलेंगे कि Vector बी ए और इसका भी मापांक निकालेंगे तो ये भी क्या होगा, पाँच मीटर ही होगा। क्यों? क्योंकि ये तो ऋणात्मक हो जाएगा, बी से ए की ओर नापिए चाहे ए से बी की ओर पाँच मीटर ही लिख रहा हूँ, तो मापांक का क्या होगा, लंबाई तो हमेशा धनात्मक में ही होगी ना। तो हम यहाँ पर बोल सकते हैं कि ये आ, मापांक ए बी बोलिए चाहे बी ए बोलिए, दोनों का मान बराबर ही होगा। अब देखते हैं हम सदिशों के प्रकार और उस पर डिस्कशन करते हैं, उसकी परिभाषा समझते हैं, इसको प्रॉपर तरीके से समझना है, क्योंकि पूरे चैप्टर में हम इसको फिर नाम से लेंगे। इसके जो प्रकार है ये बड़े काम के हैं और इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं और हमें मालूम भी होना चाहिए लाइफ टाइम। तो देखते हैं हम सदिशों के प्रकार। अब देखते हैं हम सदिशों के प्रकार, और ये बड़ा इंपॉर्टेंट है भाई, सदिश का सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन सदिशों के प्रकार मालूम होना चाहिए कि ये कितने प्रकार के होते हैं, क्योंकि पूरा चैप्टर इसी आधार पर चलेगा। तो सदिशों के प्रकार, सदिशों, सदिशों के प्रकार, ठीक, तो पहला प्रकार होता है शून्य सदिश, शून्य सदिश, और नाम से क्लियर है कि शून्य सदिश क्या होगा, और इसको परिभाषित करेंगे। मैं पहले प्रकार लिख देता हूँ और नाम से क्लियर है, मैं पहले शॉर्ट में बता रहा हूँ। नल, जिसको बोला जाता है नल Vector, नल Vector. दूसरा बनेगा, दूसरा उचित, उचित सदिश, उचित सदिश, और जिसको बोला जाएगा प्रॉपर, प्रॉपर, प्रॉपर Vector. और तीसरा होगा इसका इकाई सदि, इकाई Vector, इकाई सदिश, ठीक है, जिसको बोला जाएगा यूनिट Vector, यूनिट Vector. इसको अभी परिभाषित करेंगे हम कि किस प्रकार से परिभाषित करना है। बिल्कुल सिंपल है, नाम में ही उसकी परिभाषा छुपी हुई है, ठीक है ना। तो इसका फोर्थ है समदिश, समदिश सदिश, सदिश, या जिसको बोला जाता है लाइक, लाइक Vector. और फिफ्थ बनेगा असमदिश, असमदिश सदिश, जिसको बोला जाएगा अनलाइक, अनलाइक Vector. और इसके बाद में समतलीय सदिश, छठवां समतलीय सदिश, ठीक है, परिभाषाएं मालूम होना चाहिए, जिसको बोला जाएगा समतलीय मतलब कोप्लेनर, कोप्लेनर Vector. समरेखिक, सातवां है समरेख सदिश, समरेख सदिश, या इसको बोला जाएगा समांतर सदिश भी बोला जाता है, समांतर, समांतर सदिश। और इसको बोला जाएगा समरेख, मतलब इसको इंग्लिश में बोला जाएगा कोलिनियर, कोलिनियर, लीनियर, या तो फिर इसको बोला जाएगा पैरेलल, पैरेलल Vector, ठीक। अब इसके बाद ऋण सदिश, ऋण सदिश, या इसको बोला जाएगा नेगेटिव, नेगेटिव वेक्टर्स। इसके बाद व्युत्क्रम, नौवा है व्युत्क्रम, व्युत्क्रम सदिश, जिसको बोला जाएगा रेसिप्रोकल, रेसिप्रोकल Vector, ठीक है। अब इसके बाद में स्थिति सदिश, दसवां स्थिति सदिश, स्थिति सदिश, जिसको बोला जाएगा पोजीशन Vector. पेन चेंज कर रहा हूँ, क्या है पोजीशन Vector. स्थिति सदिश बोलिए चाहे इंग्लिश में बोलेंगे इसको पोजीशन, पोजीशन Vector, ठीक है। और इसके बाद लास्ट है समान सदिश, समान सदिश, जिसको बोलेंगे इक्वल, इक्वल Vector. देखना परिभाषा रटने की जरूरत नहीं है, ऐसे ही आपको नाम से क्लियर होना चाहिए। शून्य सदिश, ऐसा सदिश क्या होना चाहिए वैसे? शून्य सदिश मतलब जिसका परिमाण कितना होना चाहिए, परिमाण शून्य होना चाहिए। मतलब ऐसा सदिश जिसका परिमाण शून्य होना चाहिए उसको क्या बोलेंगे? शून्य सदिश कहा जाएगा। उचित सदिश, उचित सदिश या जिसको प्रॉपर Vector बोला जाता है। उचित मतलब जिसका परिमाण शून्य नहीं होना चाहिए, मतलब वेक्टर ए और, अ, ग्रेटर देन इसका जो मान होगा वो क्या होगा, शून्य से ज्यादा होगा। इकाई सदिश नाम से क्लियर है, ये ऐसा सदिश है जिसका मापांक अगर निकालते तो इसका मान कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। इसको, अ, इकाई सदिश को, अ, इस प्रकार से भी प्रदर्शित किया जाता है, ए के ऊपर केप लगा दिया जाता है और इसका फार्मूला होता है vector A divided by, uh, mod of vector A. देखना फिर से और एक बार, इकाई सदिश का मतलब यह है कि ऐसा सदिश जिसका मापांक क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए। अब मापांक वन होना चाहिए मतलब ये हमने मापांक निकाला और इसका मान कितना हो गया, वन हो गया। या तो फिर कोई अगर सदिश दिया हुआ है, सपोज करें कि हमारे पास में वेक्टर ए दिया हुआ है और वेक्टर ए का को अगर हमें इकाई सदिश के रूप में परिवर्तित करना है तो कैसे करेंगे, देखना इकाई सदिश के रूप में परिवर्तित करेंगे तो इसको इकाई सदिश is equal to vector A लिख देंगे और उसके नीचे उसका मापांक निकाल के उससे भाग दे देंगे। तो ये वाला जो सदिश होगा इसका यदि हम मापांक निकालते तो इसका मान क्या होगा, वन हो जाएगा। तो ये याद रहे कि मापा, अ, इकाई सदिश मतलब इस प्रकार से इसको प्रदर्शित किया जाता है जिसका मापांक वन हो, और कोई अगर सदिश है उसका मापांक, अ, इकाई सदिश अगर बनाना है तो उसको ए केप द्वारा भी प्रदर्शित किया जाता है और वेक्टर ए डिवाइडेड बाय मापांक ऑफ वेक्टर ए से इसको प्रदर्शित किया जाता है। इसको और डिटेल में पढ़ेंगे हम आगे चल के। समदिश सदिश नाम से क्लियर है, ऐसे दो या दो से ज्यादा सदिश जिसका सम मतलब बराबर, दिश मतलब दिशा, एक जैसी दिशा हो, जिसको लाइक Vector भी बोला जाता है। तो देखना दो वेक्टर है, एक तो वेक्टर ये है और दूसरा वेक्टर ये है। देखिए दोनों वेक्टर की दिशा क्या है, एक ही है, तो इसको क्या बोलेंगे, सम, समदिश सदिश कहा जाएगा। तो इसकी परिभाषा कैसे आएँगे और एक बार डिटेल में हम पढ़ेंगे। असमदिश सदिश, ऐसे सदिश जो समांतर तो लेकिन इसकी दिशा क्या हो, विपरीत हो।
उसको क्या बोलेंगे? असमदिश सदिश कहा जाएगा। या इसकी परिभाषा हम बोल सकते हैं दो सदिश जिसके जो क्या है समांतर हो लेकिन उसकी दिशा क्या है विपरीत हो, तो उसको असमदिश सदिश या अनलाइक सदिश कहा जाता है। समतलीय सदिश, एक ही तल पर या दो, एक से ज्यादा तल पर ऐसे सदिश जो क्या होना चाहिए, समांतर होना चाहिए, उसको क्या बोलेंगे? समतलीय सदिश कहा जाएगा। नहीं आया समझ में? समतलीय का मतलब यह है क्या है, एक तल है ये, ठीक है, और मैंने क्या किया यहाँ पर एक इस तल पर एक सदिश बना दिया, इस प्रकार से एक सदिश बना दिया, इसी तल पर दूसरा सदिश बना दिया, और दोनों सदिश क्या है, समांतर है। लेकिन मैंने यहाँ पर परिभाषा में और एक शब्द यूज किया है। क्या शब्द यूज किया है? समतलीय सदिश वे सदिश कहलाएंगे जो एक ही तल पर या अलग-अलग तल पर क्या होना चाहिए, समांतर होना चाहिए। तो क्या बोलेंगे इसको? समतलीय सदिश कहा जाएगा। देखना ये बोर्ड है, यहाँ पर ये व्हाइट बोर्ड दिखाई दे रहा, सेम इसी के पैरेलल इधर एक व्हाइट बोर्ड लगा हुआ है। मैं इस पर भी अगर एक सरल रेखा, एक सदिश बना दूं और ये सदिश और वो सदिश क्या होगा, समांतर होगा, तो ये दोनों सदिश भी क्या कहलाएंगे, समतलीय सदिश कहलाएंगे। ठीक है, यहाँ पर समतलीय का मतलब तल से है, और तल क्या होता है, अगर दोनों तल समांतर है और दोनों पर अगर समांतर हमने सदिश बना दिए तो समतलीय सदिश हो जाएंगे। ठीक, अच्छा, समरेख सदिश या समांतर सदिश। समांतर सदिश देखिए, एक सदिश और दूसरा सदिश, ये क्या है, समांतर है, ये भी सदिश समांतर है। इसमें दिशा उल्टी भी हो सकती है लेकिन समांतर तो है ना। तो समांतर समरेख सदिश या समांतर सदिश किसको बोलेंगे, कोलिनियर या पैरेलल वेक्टर। तो ये क्या होना चाहिए, दोनों एक, अच्छा ये भी क्या है, समांतर सदिश है। देखिए कोलिनियर मतलब समरेख, एक ही रेखा पर बने हुए है, तो इसको भी क्या बोलेंगे, समरेख सदिश या समांतर सदिश बोलेंगे। फिर से और एक बार, समांतर सदिश ऐसे सदिश जो या तो समांतर हो या तो फिर एक ही रेखा पर स्थित हो। ठीक, तो ये देखिए ये इसके समांतर है, ये भी इसके समांतर है, दिशा भले इसकी अपोजिट है, ये भी इसके समांतर है, ये क्या है, एक समरेख है, तो समरेख को भी समांतर सदिश कहा जाएगा। ठीक, याद रखते हुए चलना है। ऋण सदिश नाम से क्लियर है, ऋण सदिश मतलब वेक्टर ए हमारे पास में है तो इसका वेक्टर ए ये क्या होना चाहिए, ऋणात्मक होना चाहिए। कहने का मतलब क्या होगा, ऋण सदिश वे सदिश होगा जिसके परिमाण बराबर है लेकिन चिन्ह विपरीत है। जैसे सपोज करें कि vector A, vector A is equal to हमारे पास में कोई सदिश दिया हुआ है तो इसका ऋण सदिश क्या होगा, वेक्टर ए इसका ऋण सदिश हो जाएगा। ठीक, तो ऋण सदिश मतलब नेगेटिव वेक्टर जिसका, जिसका क्या परिमाण बराबर हो। देखना इसका और इसका क्या है, परिमाण बराबर है लेकिन दिशा विपरीत है, तो इसको क्या बोला जाएगा, ऋण सदिश बोला जाएगा। और एक छोटी सी बात मैं बता दूं यहाँ पर, अगर सपोज करें कि हमारे पास में कोई वेक्टर ए बी है, क्या है, ए बी है। अब ये ए बी का मतलब ये हो गया कि सपोज करें कि हमारे पास में ये ए बी है, इसको हम यहाँ पर, इसका प्रारंभिक बिंदु है ये, और ये क्या है, इसका अंतिम बिंदु है, ये इसका अंतिम बिंदु है। इसको प्रदर्शित कैसे किया जाता है, ए बी वेक्टर से प्रदर्शित किया जाता है। अगर हम उल्टा लिखे, अंतिम बिंदु पहले लिखे और प्रारंभिक बिंदु बाद में लिखे, तो इसको ये ऋणात्मक हो जाता है। ठीक है, आगे चल के पढ़ेंगे हम ये, लेकिन यहाँ पर हमें परिभाषा की में जरूरत है। तो ऋण सदिश किसको बोलेंगे, ऐसे दो सदिश जिसका परिमाण बराबर हो लेकिन दिशाएं अलग-अलग हो, तो एक सदिश दूसरे का ऋण सदिश कहलाएगा। हो गया ना ऋण, इनकी दिशाएं क्या है, समान है, सॉरी इसके परिमाण क्या है, समान है, लेकिन इसकी दिशाएं क्या है, अलग-अलग है। इसका मतलब ये है कि अगर मैं यहाँ पर माइनस न लगाऊं तो इसका ये क्या होगा, ऋण सदिश होगा, क्योंकि इसका मान क्या है, इसकी अपेक्षा ऋणात्मक है। अभी ऋण लगाया था ना मैंने यहाँ पर। अब व्युत्क्रम सदिश नाम से क्लियर है, एक सदिश का वन बाय एम व्युत्क्रम सदिश कहलाएगा। यदि इसका, इसके परि, इसकी और इसकी दिशा क्या है, एक ही है, दो सदिश व्युत्क्रम सदिश कहलाएंगे यदि पहले सदिश का परिमाण, परिमाण मतलब इसका परिमाण क्या है, मान लिया जाए कि एम है, दूसरे सदिश के परिमाण का व्युत्क्रम है। व्युत्क्रम होता है ना, व्युत्क्रम जानते हैं ना हम। सपोज करें कि हमारे पास में दो लिखा है तो उसका व्युत्क्रम क्या हो जाएगा, एक बटे दो। अगर पच्चीस लिखा है तो पच्चीस का व्युत्क्रम क्या हो जाएगा, एक बटे पच्चीस। ठीक है ना। तो दो सदिश क्या कहलाएंगे, जिसकी दिशा समान है और लेकिन इसका परिमाण क्या है, व्युत्क्रम है। व्युत्क्रम है मतलब इसका यम है तो इसका क्या हो जाएगा, वन बाय यम होगा। अच्छा, स्थिति सदिश या पोजीशन वेक्टर, पोजीशन वेक्टर क्या बोलेंगे या स्थिति सदिश क्या बोलेंगे। यदि कोई सदिश ए बी है जिसका ये प्रारंभिक बिंदु है और बी क्या है, अंतिम बिंदु है, तो बी की स्थिति को दर्शाने के लिए हमें प्रारंभिक बिंदु की आवश्यकता होती है, तो इसको क्या बोलेंगे, स्थिति सदिश बोलेंगे। नाम से क्लियर है, स्थिति मतलब ये सदिश बी की स्थिति को दर्शाता है कि ए से ये किस दिशा में बना हुआ है, तो इसको क्या बोला जाएगा, स्थिति सदिश कहा जाएगा। समान सदिश, समान सदिश, दो सदिश समान कहलाएंगे अगर उसका मापांक क्या हो, बराबर हो। मापांक क्या हो, बराबर हो। दिशा दोनों की क्या होना चाहिए, दिशा दोनों की बराबर होना चाहिए।
और दोनों क्या होना चाहिए, समांतर होना चाहिए, समांतर हो। तो तीन कंडीशन है इसके लिए। एक तो दोनों का क्या है, मापांक बराबर होना चाहिए। इसका मापांक 25 है तो इसका भी मापांक क्या होना चाहिए, 25 होना चाहिए। इसका 10 है तो इसका भी मापांक 10 होना चाहिए। मतलब परिमाण क्या होना चाहिए दोनों के बराबर। दिशा क्या होना चाहिए दोनों की, एक जैसी दिशा होना चाहिए। ऐसा नहीं कि ये उत्तर से दक्षिण जा रहा तो दूसरा दक्षिण से उत्तर की ओर आएगा, वो तो फिर ऋणात्मक हो जाएगा। समांतर हो, दोनों क्या होना चाहिए, समांतर भी होना चाहिए। तो ये तीन कंडीशन को संतुष्ट करता है तो उस सदिश को क्या बोला जाएगा, इक्वल सदिश कहा जाएगा। अब देखना बिल्कुल सिंपल तरीके से सारी परिभाषाओं को हम एक बार फिर से रिवाइज करते हैं। शून्य सदिश नाम से क्लियर है, कैसे? शून्य सदिश मतलब ऐसा सदिश जिसका मापांक शून्य हो, ठीक है। दूसरा तरीका, एक सदिश है ये जिसका प्रारंभिक बिंदु और अंतिम बिंदु क्या है, एक ही बिंदु पर है। ये भी एक ऐसा सदिश है जिसका प्रारंभिक और अंतिम बिंदु एक ही बिंदु पर है, तो शून्य सदिश कहलाएगा। क्यों? क्योंकि इसका मापांक ही नहीं भैया, एक ही बिंदु पर है, तो इसको क्या बोला जाएगा, शून्य सदिश या नल सदिश या जीरो वेक्टर भी बोला जाता है इंग्लिश में इसको, या नल वेक्टर भी कहा जाता है। ठीक, क्लियर हो गई, कभी नहीं भूलेंगे। शून्य सदिश ऐसा सदिश जिसका मापांक शून्य हो, शून्य सदिश कहलाता है, हो गई परिभाषा। या तो फिर ऐसा सदिश जिसका प्रारंभिक बिंदु और अंतिम बिंदु एक ही बिंदु पर हो, तो क्या बोला जाएगा, शून्य सदिश कहा जाएगा। नाम से क्लियर देखना, कोई भी परिभाषा अगर आपको समझना है उसके नाम पर विचार करना। शून्य पहले ही बोल दिया ना, शून्य सदिश, इसका मतलब उसका परिमाप क्या होना चाहिए, शून्य होना चाहिए। उचित सदिश, उचित मतलब जिसका परिमाण क्या होना होना चाहिए, शून्य नहीं होना चाहिए, मतलब कुछ ना कुछ उचित रहेगा ना। हम बोलते ना कि मेरे पास में उचित रुपए है, अगर मेरा पर्स पूरा खाली है, एक रुपये भी नहीं है मेरे पास में, तो मैं बोलूँगा क्या कभी कि मेरे पास उचित पैसे है? मतलब कुछ ना कुछ रहेगा तब तो बोलूँगा कि उचित पैसे मेरे पर्स में है, मतलब कुछ ना कुछ है, शून्य नहीं है, मतलब खाली पर्स नहीं है। इकाई सदिश, यूनिट वेक्टर, ऐसा सदिश यूनिट इकाई एक, इकाई मतलब एक, तो ऐसा सदिश जिसका मापांक क्या हो, एक हो, ठीक, या ऐसा सदिश जिसका परिमाण एक हो, मापांक बोलिए चाहे परिमाण बोलिए, इसको क्या बोला जाएगा, इकाई सदिश बोला जाएगा। और किसी भी सदिश को अगर इकाई सदिश के रूप में कन्वर्ट करना है तो उसको इस प्रकार से कन्वर्ट किया जा सकता है। अगर इतने का मान, इसका अगर मापांक निकालेंगे पूरे का, तो इसका मान एक ही आएगा, ठीक।
समदिश सदिश, समदिश सदिश मतलब लाइक वेक्टर, सम मतलब एक जैसा, दिश मतलब दिशा, हो गया ना परिभाषा क्लियर। ऐसे दो सदिश जिनकी दोनों की दिशा एक हो, परिमाण भले अलग-अलग हो। क्या बोला है, केवल सम मतलब बराबर, तो क्या बराबर, तो दिश दिशा, केवल दिशा बराबर हो, परिमाण इसके अलग-अलग हो सकते हैं। देखिए छोटे बड़े बना दिए मैंने, इसका परिमाण ज्यादा दिखाई दे रहा है, इसका परिमाण कम दिखाई दे रहा है। और समदिश सदिश जिसकी दिशाएँ विपरीत हो, एक उत्तर से दक्षिण जा रहा है तो दूसरा दक्षिण से उत्तर की ओर आना चाहिए। दौड़ लगाते ना हम, इधर से दौड़ते हुए जाते, कुछ लोग सुबह उधर से दौड़ते हुए आते, ठीक है। विषम वि विषम समदिश सदिश हो जाएगा या असमदिश सदिश बोला जाएगा, अनलाइक वेक्टर जिसको बोला जाता है। समतलीय, सम मतलब बराबर, तल मतलब तल, सदिश, एक तल है ये और इसी प्रकार से दूसरा तल है। एक तल पर या अंतर तल पर, एक, एक तल ये है, एक तल ये है, मैंने इसके ऊपर एक वेक्टर बना दिया और इसके ऊपर भी सेम उसी डायरेक्शन में एक वेक्टर बना दिया। दोनों क्या है, वेक्टर समांतर है, तो दोनों क्या हो गए, समतलीय सदिश कहलाएँगे, क्योंकि तल अलग-अलग है, लेकिन इसके ऊपर जो वेक्टर बने हुए, सदिश बने हुए, वो क्या है, समांतर है, आपस में समांतर होना चाहिए और तल भी समांतर होना चाहिए। ठीक, कहां तक पहुंच गया अपन, ये यहां तक। समरेख सदिश या समांतर सदिश, समरेख मतलब एक ही रेखा पर हो, देखना एक रे, ये बना दिया मैंने, देखना ये एक ही रेखा पर है, एक ही रेखा पर है, इसलिए समरेख बोल रहा है इसको। या समांतर, समांतर होना चाहिए। हाँ, इसकी डायरेक्शन अलग-अलग हो सकती है, ये देखना इसकी डायरेक्शन ये है और दूसरा वेक्टर इधर से इधर आ रहा है, इधर से एक ही रेखा पर है लेकिन क्या है, समांतर है दोनों, ये भी समांतर है, ये और ये समांतर है। ऋण सदिश, ऋण ऐसा सदिश क्या होना चाहिए जिसके मापांक बराबर हो लेकिन ऋणात्मक हो। भाई क्या है, जैसे मान लिया जाए किसी का मापांक 25 है, ठीक है, दूसरे का भी मापांक 25 है, लेकिन दोनों की परिमाण क्या है, दोनों की बराबर है, क्योंकि परिमाण तो नेगेटिव होता नहीं है, हम शुरू में पहले पढ़ चुके हैं कि किसी भी सदिश का परिमाण ऋणात्मक नहीं होता है। तो ऋण सदिश किसको बोलेंगे, ऐसे दो सदिश जिसके परिमाण बराबर हो लेकिन दिशाएँ विपरीत हो। ठीक, व्युत्क्रम सदिश, ऐसे दो सदिश जिसकी दिशा तो बराबर हो लेकिन परिमाण व्युत्क्रम। अब स्थिति सदिश, और स्थिति सदिश क्या होता है? स्थिति सदिश मतलब सिंपल काम है कि हमारे पास में एक सदिश है, ये भी एक सदिश है, तो इसका ये प्रारंभिक बिंदु है और ये अंतिम बिंदु है। तो प्रारंभिक बिंदु के सापेक्ष अंतिम बिंदु की स्थिति को प्रदर्शित करना स्थिति सदिश कहलाएगा। मतलब अंतिम बिंदु कहाँ पर है, तो ये क्या होगा, इसका स्थिति सदिश कहलाएगा। समान सदिश नाम से क्लियर है, दो सदिश समान सदिश कहलाते हैं यदि दोनों का मापांक बराबर हो, दोनों की दिशा एक समान हो, है ना, बराबर क्या होगी, दिशा समान होगी, क्या होना चाहिए, समान हो, और दोनों सदिश क्या होना चाहिए, समांतर होना चाहिए। तो इस प्रकार से ये परिभाषाएं मालूम होना चाहिए और आप नाम से क्लियर करना है इसको, ठीक है ना। जैसा जैसा नाम है उसी के हिसाब से थोड़ा सा मेमोराइज करना। शून्य मतलब जिसका मापांक शून्य है, उचित मतलब जिसका मापांक शून्य नहीं है, इकाई मतलब जिसका मापांक एक है। ये तो मापांक मापांक से ही काम हो गया अपना, तीन परिभाषा मापांक मापांक से ही काम हो गया। समदिश, ये भी नाम से क्लियर है, जिसकी दिशा समान हो, मापांक भले कम ज्यादा हो चलेगा। और समदिश जिसकी दिशा विपरीत हो, ये दिशा से काम हो गया, दोनों परिभाषाएं। समतलीय, समतलीय मतलब एक दो, दो तलों पर क्या होना चाहिए, समांतर होना चाहिए। और समरेख, समरेख मतलब एक रेखा पर हो, नाम से क्लियर है ना, एक रेखा पर हो या तो फिर समांतर हो, तो समत समरेख भी बोल सकते हैं इसको, समांतर भी बोल सकते हैं, दोनों का मतलब एक ही है। ऋण नाम से क्लियर है, जिसका परिमाण क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए लेकिन दिशा अलग अलग होना चाहिए। व्युत्क्रम, जिसका परिमाण व्युत्क्रम होना चाहिए, ये परिमाण के आधार पर, ये सॉरी ये दिशा के आधार पर हो गई और ये परिमाण के आधार पर परिभाषा हो गई। स्थिति सदिश, कोई सदिश प्रारंभिक बिंदु के सापेक्ष उसका अंतिम बिंदु की स्थिति को प्रदर्शित करता है, उसको स्थिति सदिश कहा जाता है। और समान, जिसका परिमाण भी बराबर होना चाहिए और दिशा भी समान होना चाहिए। तो हम देखते हैं एक्सरसाइज और उसके क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। जो हमने अभी बेसिक समझा ना, इसी के आधार पर अभी एक्सरसाइज आने वाली है और उस एक्सरसाइज को सॉल्व करते हैं। उत्तर से 30 डिग्री पूर्व में 40 किलोमीटर के विस्थापन का आलेख निरूपित कीजिए, ठीक है। अच्छा, उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम की बात की है तो यहाँ पर हमें मालूम होना चाहिए कि निर्देशांक तल बना रहा हूं मैं, ये निर्देशांक तल बना दिया इस प्रकार से, ये मूल बिंदु है, ये वाई अक्ष है, है ना। तो हमेशा मालूम होना चाहिए हमें कि कागज के पेपर पर जब हम उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम को प्रदर्शित करते हैं या इनकी दिशाओं को प्रदर्शित करते हैं तो क्या होता है, उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, ये फिक्स है, ठीक है। अच्छा, उत्तर से 30 डिग्री पूर्व में 40 किलोमीटर के विस्थापन, उत्तर से देखना ये उत्तर है ना, उत्तर से पूर्व दिशा में कितने डिग्री, 30 डिग्री, ये बना दिया मैंने 30 डिग्री, 30 डिग्री उत्तर से पूर्व दिशा में 30 डिग्री 40 किलोमीटर के विस्थापन का आलेख खींचिए। तो हम मान लेते हैं कि ये क्या है, मूल बिंदु है, और 40 तो हम एक एक सेंटीमीटर पर इस प्रकार से बना देते हैं, एक दो तीन और ये चार, तो इसका नाम P दे देता हूं मैं, ठीक है। तो vector OP, OP is equal to कितना है, 40 किलोमीटर। तो इकाई क्या होगी इसकी, इकाई हम मान लेते हैं इकाई एक सेंटीमीटर बराबर से 10 किलोमीटर। ये इकाई क्या रखना हमें, एक सेंटीमीटर बराबर से 10 किलोमीटर रखा, तो ओपी बराबर से 40 किलोमीटर, और यहाँ पर लिखेंगे हम कि उत्तर से पूर्व दिशा में 30 डिग्री का कोण बनाते हुए ये ओपी इज इक्वल टू इतना होगा। ठीक, देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू। निम्नलिखित मापों को अदिश एवं सदिश के रूप में श्रेणीबद्ध कीजिए। देखना, अदिश और सदिश के रूप में श्रेणीबद्ध करना हमें, इसका मतलब क्या हुआ, हमें यह देखना है कि जहां पर परिमाण, परिमाण और दिशा, अगर केवल परिमाण दिखे तो ये क्या होगा, अदिश होगा, क्योंकि इसमें दिशा नहीं है, और जिसमें परिमाण और दिशा दोनों रहेंगे वो क्या होगा, सदिश होगा। तो हमें यहाँ पर एक एक क्वेश्चन देखेंगे जिसमें दिशा की बात की जाएगी या दिशा कहीं ना कहीं वहां पर छुपी हुई रहेगी, तो हम उसको सदिश बोलेंगे, अदरवाइज क्या बोलेंगे, अदिश बोलेंगे। ये क्या है, पहला फर्स्ट क्या है देखना, ये सदिश अदिश की बात कर रहे हैं हम, अदिश और एक कर रहे हैं सदिश की बात, ठीक है, देखना ध्यान देना। पहली बात तो 10 किलोग्राम, 10 किलोग्राम एक मान लिया जाए कि हमने आ, कोई सब्जी खरीदी 10 किलोग्राम, उसमें कोई दिशा की जरूरत होती है क्या? मतलब वो क्या है, केवल परिमाप होता है उसमें और उसमें दिशा की जरूरत नहीं होती या उसमें दिशा नहीं है, इसलिए क्या होगा, ये अदिश होगा, है ना, जिसमें दिशा नहीं है, अदिश। दो मीटर उत्तर पश्चिम, हमें मालूम है कि दो मीटर की बात की है, मतलब परिमाप कितना हो गया इसका, परिमाण हो गया दो मीटर, और उत्तर पश्चिम की बात की है, इसका मतलब ये क्या हो गई, दिशा हो गई। तो ये दूसरे नंबर का जो होगा वो क्या होगा, सदिश राशि होगी। और उसमें कारण हम स्पष्ट भी कर सकते हैं, दो मीटर क्या होगा उसका परिमाप, परिमाण होगा और उत्तर पश्चिम उसकी दिशा होगी। चालीस डिग्री, अब चालीस डिग्री किधर है भाई, नहीं मालूम, ठीक है। अब चालीस डिग्री किधर है तो नेगेटिव भी हो सकता, पॉजिटिव भी हो सकता। चालीस डिग्री क्या है, एक परिमाण है और इसमें दिशा की आ, की बात नहीं की है। चालीस वाट, चालीस वाट ये क्या है, ये परिमाण है, लेकिन इसमें दिशा नहीं है। Ten raise to the power minus nineteen coulomb, तो ये भी क्या है, परिमाण है और इसमें दिशा की बात नहीं की है। बीस मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, 20 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। ये क्या है, चाल के साथ साथ में दिशा की भी जरूरत पड़ रही, तो ये क्या हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, सदिश राशि हो जाएगी। देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड। निम्नलिखित को अदिश एवं सदिश राशियों के रूप में श्रेणीबद्ध कीजिए। हमें बताना है कौन सी राशि सदिश है और कौन सी राशि अदिश है। आ, हमने फिजिक्स में पढ़ा है, फिजिक्स में हमें मालूम है कि जिसमें डायरेक्शन की जरूरत पड़ती है, दिशा की जरूरत पड़ती है वो सदिश राशि, और जिसमें दिशा की जरूरत नहीं पड़ती वो अदिश राशि। तो हमें थोड़ा फिजिक्स का नॉलेज मालूम होना चाहिए। अच्छा, समय कालांश, एक अंतराल है हमारे पास में, एक समय का अंतराल है तीन बजे से पांच बजे के बीच में। इसमें कोई दिशा की बात की जा रही क्या? कोई दिशा की बात नहीं की जा रही, मतलब समय कालांश क्या होगा, अदिश राशि होगी, इसमें दिशा की कोई बात नहीं होती। बस तीन से पांच, कौन सी दिशा में तीन से पांच, उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम, कोई दिशा ही नहीं है इसमें, ठीक है। ये क्या होगा, अदिश राशि हो जाएगी। दूरी, दो बिंदुओं के बीच की दूरी, इसमें कोई दिशा की बात ही नहीं की है, एक बिंदु ये है, एक बिंदु ये है, और दोनों के बीच की दूरी हमें टेप लगा के निकालना है। ये क्या हो गई, अदिश राशि हो गई। बल, हमें किसी पर बल लगाना है, और जब बल लगाएंगे तो कौन सी दिशा में बल लगाएंगे भैया, ऊपर की ओर बल लगाएंगे कि नीचे की ओर बल लगाएंगे कि उत्तर की ओर लगाएंगे या दक्षिण की ओर लगाएंगे। सीधी बात यह है कि हम किसी वस्तु पर अगर बल लगाएंगे तो किसी न किसी एक दिशा में क्या होगा, विस्थापित होगा। विस्थापित होगा मतलब हम बोल सकते हैं कि जो बल लगा रहा है वो किसी न किसी एक दिशा में बल, ये सब फिजिक्स है, ठीक है। नाइन्थ क्लास में हमने पढ़ा था कि बल जो है वो क्या है, सदिश राशि है। तो बल क्या होता है, एक निश्चित दिशा में लगता है, इसलिए बल क्या हो गई, सदिश राशि होगी। ये दोनों अदिश राशि है, ठीक है। वेग, वेग क्या है, या कि, किसी निश्चित दिशा में जो चाल होती है वो क्या कहलाती है, वेग कहलाती है। तो इसका मतलब इसमें भी दिशा की जरूरत होती है, तो ये क्या होगा, सदिश राशि होगी। कार्य, कार्य किया मैंने, कोई गड्ढा खोदा, वो कार्य हो गया। मैंने एक पेन उठाया, ये किया, यहाँ पर ये लिख रहा हूं मैं, ये कार्य है। तो कार्य है, मैंने ऐसा हाथ हिलाया, ये कार्य है। तो कार्य में कोई दिशा की बात नहीं की जाती है। मैं यहाँ पर बोर्ड पर लिखते हुए जा रहा हूँ, या पढ़ाते हुए जा रहा हूँ, या बोलते हुए जा रहा हूँ, बोलने में कोई दिशा की जरूरत नहीं है और कोई एक निश्चित दिशा में मैं बोल नहीं रहा हूँ, तो ये सब क्या है, कार्य है। तो कार्य क्या हो गई, सदिश राशि हो गई। सिंपल बात, वेग और बल जो है वो क्या है, सदिश राशि है। क्यों? क्योंकि वेग क्या होता है, समय के सापेक्ष चाल में जो परिवर्तन होता है उसको क्या बोला जाता है, वेग बोला जाता है। और बल क्या होता है, मतलब समय के सापेक्ष जो विस्थापन होता है वो क्या होता है, वेग होता है। और ये क्या होता है, बल, बल भी क्या होता है, एक निश्चित दिशा में लगाया जाता है। बाकी सारी अदिश राशि है। देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्थ। आकृति में निम्नलिखित सदिशों को पहचानिए। अभी यहाँ पर देखना, हमारे पास में एक वेक्टर ये है जिसकी दिशा ये है, इसका नाम भी दे देता हूं मैं ए बी सी और ए डी। देखना इसकी और ये दोनों क्या है, समांतर है। समांतर तो है लेकिन दिशा विपरीत है। देखना ये इस साइड में दिशा में है तो ये विपरीत दिशा में है। इस वेक्टर की और इस वेक्टर की दिशा क्या है, बराबर है, और परिमाप भी क्या है इसके बराबर है। क्यों? क्योंकि ये दोनों क्या है, समांतर है और इसकी दिशा भी दोनों बराबर है। अच्छा, हमें क्या बोला, सह आदिम को इनिशियल, ठीक है। सह आदिम मतलब दो सदिश जिसका प्रारंभिक बिंदु क्या है, एक है, सह आदिम कहलाता है, है ना, हमने परिभाषा में पढ़ा। तो जिसके प्रारंभिक बिंदु क्या हो, एक ही हो, तो उसको क्या बोला जाता है, सह आदिम बोला जाता है। तो वेक्टर ए और वेक्टर ए और वेक्टर डी, वेक्टर डी ये क्या हो गए, सह आदिम हो गए। समान, समान मतलब जिसका परिमाप और दिशा दोनों बराबर हो। देखना ये और ये क्या है, बराबर है, परिमाप बराबर है, बी और डी बराबर है और दोनों की दिशा भी एक ही है, तो ये क्या हो गए, समान हो गए। तो कौन कौन समान हो रहा है, बी और डी, ये क्या हो गए, समान हो गए। संरेख परंतु असमान, संरेख मतलब क्या होना चाहिए, समांतर। देखना ये और ये क्या है, समांतर है, ये दोनों क्या है, समांतर है, लेकिन असमान, असमान मतलब इनकी दिशाएं क्या है, विपरीत है। तो संरेख लेकिन असमान, तो वेक्टर ए और वेक्टर सी संरेख है परंतु असमान। संरेख का मतलब समांतर होना चाहिए, ठीक है। अच्छा, ये और ये संरेख परंतु असमान नहीं है क्या? ये संरेख भी है और समान भी है। देखना संरेख मतलब दोनों समांतर है और समान है। समान है क्यों? क्योंकि दोनों की दिशा क्या है, एक जैसी है। तो ये क्या हो गया, संरेख भी होगी ये वाला और समान भी होगा, लेकिन ये संरेख होगा लेकिन असमान होगा। देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव। निम्नलिखित का उत्तर सत्य अथवा असत्य के रूप में दीजिए। वेक्टर ए तथा माइनस वेक्टर ए संरेख है। देखना, ध्यान देना इधर, पहले तो संरेख की बात क्लियर कर देते क्योंकि इसमें सभी जगह मेरे को संरेख संरेख वाली बात समझ में आ रही है। यहाँ संरेख लिखा है, ये संरेख लिखा है, ये संरेख लिखा है। पहले संरेख को और अच्छे से समझ लेते। देखना संरेख का मतलब सिंपल होता है कि समांतर, ठीक है। अभी यहाँ पर देखना ये दोनों क्या है, संरेख है। क्यों? क्योंकि दोनों क्या है, समांतर है। ये भी संरेख है, क्यों? क्योंकि दोनों समांतर है। ये भी संरेख है, क्यों? क्योंकि ये सारे क्या है, समांतर है। ये भी संरेख है, क्यों? क्योंकि ये समांतर है। मैंने क्या किया, एक समतल है, समतल पर मैंने समांतर बना दिया। अगर दो समांतर समांतर अगर हमारे पास में सरफेस है और इस सरफेस पर और इस सरफेस पर भी अगर मैं समांतर बना दूं तो ये भी दोनों संरेख हो गए, ये याद रखना, ठीक है। अभी तो ये प्लेन है, अगर हम थ्री डी की बात करें तो थ्री डी में भी ये क्या होते हैं, संरेख होते हैं। देखना अभी अगर केवल हम टू डी की बात करें, यहाँ पर टू डी की बात कर रहे हैं, क्वेश्चन का आंसर देखते हैं हम। Vector ए और minus vector A, minus vector A का मतलब क्या होगा, उसकी दिशा विपरीत। देखना ये Vector ए है और ये क्या है, माइनस Vector ए, जिसका परिमाण क्या हो, बराबर हो, ठीक है। इसका परिमाण और इसका परिमाण क्या होगा, बराबर होगा, लेकिन इसकी दिशा विपरीत है, इसलिए तो माइनस लगा है। दोनों संरेख है क्या? हाँ है, दोनों समांतर है, मतलब संरेख है, मतलब ये क्या होगा, सत्य होगा, ठीक है। बात क्लियर हो गई। संरेख मतलब समांतर, सिंपल बात, ठीक है। भले उसका परिमाप कम ज्यादा हो, भले उसकी दिशा विपरीत हो, तो भी क्या हो गए, संरेख हो गए। दो संरेख सदिशों का परिमाण सदैव समान होता है क्या? नहीं होता है। ये और ये क्या है, संरेख है, लेकिन दोनों का परिमाण अलग अलग है ना, ये छोटा दिखाई दे रहा है, बड़ा दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये क्या है, गलत है, सारे इसी में आंसर है। समान परिमाण वाले दो सदिश संरेख होते हैं, सही बात है क्या? देखना, दो परि समान परिमाण वाले दो सदिश संरेख होते हैं। समान परिमाण वाले अगर मान लिया जाए कि एक Vector ये है, ठीक है, समान परिमाण वाले दो सदिश और एक Vector ये है, देखिए इसका भी परिमाण ये है और इसका भी परिमाण कितना है, ये है, ठीक। तो इनका परिमाण तो समान है, लेकिन दोनों समांतर है क्या? डायरेक्शन अलग अलग है, डायरेक्शन की तो बातें नहीं की है, दिशा की बात नहीं की है। दोनों का परिमाण क्या है, बराबर है। इसका परिमाण निकालेंगे और इसका परिमाण निकालेंगे तो दोनों का मान तो बराबर है, तो संरेख हो गए क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि ये समांतर नहीं है, मतलब संरेख नहीं हो गए। इसका मतलब ये क्या है, गलत है। समान परिमाण वाले दो संरेख सदिश समान होते हैं। देखना, समान परिमाण वाले दो संरेख सदिश समान होते हैं। समान परिमाण इसका, देखिए इसका और इसका परिमाण क्या है, समान है, तो समान परिमाण वाले दो संरेख सदिश, दोनों संरेख भी है, सदिश समान होते हैं। समान होते हैं क्या? समान का मतलब होता है आ, इनकी दिशाएं भी क्या होना चाहिए, एक जैसी होना चाहिए, ठीक है। तो ये मालूम होना चाहिए आपको, संरेख का मतलब समांतर और समान का मतलब क्या होगा, समांतर भी रहना चाहिए और इसका मतलब परिमाण भी बराबर होना चाहिए, समांतर भी रहना चाहिए और परिमाण भी क्या होना चाहिए, डायरेक्शन भी, दिशा भी क्या होना चाहिए, एक जैसी होना चाहिए। तो ये क्या नहीं है, ठीक है। तो समान नहीं होगे, क्यों? क्यों समान नहीं होगे? क्या बोला, समान परिमाण वाले दो संरेख सदिश समान होते हैं, तो समान नहीं होते हैं। तो समान परिमाण, इसका भी परिमाण समान है, इसका भी परिमाण समान है, दोनों संरेख है, तो समान नहीं है क्योंकि इनकी दिशा क्या है, विपरीत। तो ये एक्सरसाइज कंप्लीट होती है। देखते हैं हम नेक्स्ट एडिशनल एक्सरसाइज।